सबी को जाएं दोस्तों आप सबी का हार्दिक सौगत है भारत इस इंडिया पर आशा करता हूं कि आप सभी लोग बहुत अच्छ होंगे तो आज जम आपके लिएक लेटेस्ट और एक बहुत ही मज़ेदार वीडियो लेकर आएं जिसमें आप देखेंगे आके सार के मशूर पतरगार आर्जू काजमे जी को जिनकी स्पेशल गेस्ट होंगी भारत की बेटी और सुप्रीम कोट की सीनर वरकील और हम सबकी चहती नाजिया लाही खान जी तो ये वीडियो काफे इंटरस्टिंग होगी आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा और बहुत मज़ा आएग बहुत भाग दोड़े फिर भी नाजिया ने टाइम निकाल लिया थैंक यू सो मच नाजिया क्या जब आएगे बहुत मसा आता है आपके साथ जब भी सेशन होता है ना मुझे बहुत मसा आता है मुझे भी बहुत अच्छा लगता है और आज भी मैं आप से पूछना मुझे के मुखतार अंसारी मसीह लिख रहे हैं लोग ट्विटर के ओपर कुछ लोग गैंग्स्टर लिख रहे हैं आखर ये क्या माजरा है ये हो क्या रहा है देखी मैं विक्रम सुन जी एक्ट्री में बहुत ही इंटेलिजिएंट है बहुत ही मैं तो उनको अंकल बोती होगा तो वो पार्ट अब मैं नहीं टॉच कर रही हूँ क्योंकि वो कट चुके है ठीक है मुझे ऐसा लगता है ना आर्जु जी कि बहुत सारे मुसल्मान जैसे पाकिस्तान के और भारत के हैं जो प्यार की भाषा नहीं समझते हैं और 1947 से लेकर के 2024 के अप्रेल तक मुसल कि समुदर का पानी अगर खारा नहीं होता ना तो लोग उससे भी बिजनस कर लेते हैं और लोग उसको भी उठाकर पी जाते हैं और अमारी दुनिया में अमारी धर्ती पर एक भी समुदर नहीं बचता तो कभी-कभी होता क्या है कि हमें अपने औरा के अंदर हमें अपने अंदर थोड़ा सा खारापन लाना पड़ता है किसी को समझाने के लिए लेकिए 65 केस, 65 क्रिमिनल केस, जिसमें 8 गैंग्स्टर एक्ट के केस रजिस्टर हुए थे मुक्तार अंसारी के बारे में सब को पता है कि समाजवादी पार्टी जो अखलेश यादव और भुलायम यादव की पार्टी थी और कॉम्रेस के गोध में रह करते उसने उत्तर परदेश को जीता जाकता पाकिस्तान का धर्टी बना डाला था जहां पर हिंदू चूँचा भी नहीं कर सकते थे उत्तर परदेश एक ऐसी जगा थी कि हिंदूों को अपने फेस्टिबल्स को मनाने क के लिए दिवाली का दीव जलाने के लिए भी सोचना पड़ता था कि अगर मुक्तार अंसारी गुस्ता हो जाएगा तो वो तो सीधा तलवार निकाल लेगा सीधा तलवार निकालेगा मुक्तार अंसारी वह वह अत्ति रहा है जो अपनी जीप पर अपने चुन्नु मुन्न कि तलवार ले करके, अगर कोई प्रॉफिट ये कहते है, कि काइंडली बी पीस अपॉन हिम, तो हसी ही आती है लोगों को, हसी ही आती है, कि आप अपने एक हाथ में तलवार लिये हो, और आप अपनी जुबान में कह रहे हो, कि काइंडली बी पीस अपॉन हिम, what is this, मसा चल र तए बाढ़े हैं थी, 65 क्रिमिनल केसे, जब उसके ऊपर रजिस्टर हुए थे, जिसमें से 8 क्रिमिनल केसे, डांग्स्टर रजिस्टर आक्ट में हैं, तो वो तो समाझबादी पाटी अखलेश यादब की सरकार चल रही थी, और कॉंग्रेश की सरकार चल रही थी और उनक किसके नेतरित में कर रहा था Congress और अखलेश यादव की नेतरित में कर रहा था अब लोग सोचेंगे कि अपोजिशन में है नाजिया इसलिए ये बात बोल रही है नहीं महिलाओं को मैं ले बाद जरूर बताना चाहूंगी कि अकलेश यादव और मुलाइम सिंग यादव वो ह जो कभी भी एक पिता और बेटे के अंदर इज़त वाला रिष्टा नहीं था बेटे अकलेश यादव ने हमेशा पिता को बेज़त किया है और सरे मंच भी पेज़त किया है मुलाइम सिंग यादव ने अपनी स्पीच में आर्जो जी कहा था कि अरे लड़किया इतनी कौन बोल रहा है ये उत्तर परदेश के उस वक्त मुख्यमंद्री बोल रहे है अब आप सोचिए अब आती है बात कि एक व्यक्ति मुक्तार अंसारे जिसको आज शहादत का दर्जा दिया जा रहा है जिसको आज बहुत बड़ा एक मतलब मुसल्मानों का मसीह मर बनाया जा रहा है पर उसके छवी को और उसके बैक्ग्राउंड को अगर देखा जाए तो वह एक गैंसर के इलावा तो कुछ भी नहीं था और मेरे लिए बाखुदा रमजान का महीना है मेरे लिए ये जो मुसल्मान उसको अभी मसीह बना रहे हैं और उसको शहादत का दर्जा दे र भारत के मुसल्मान हुए तछे याकूب मेमन की मौत पर भारत के मुसल्मानों ने बहुत आशू बहाया था और विदवा मिलाब किया था और उर बहुत चााती पीटा था तो आज जब मुगतार अंसारी की मौत हुई है तो मुझे ऐसा communications preacher के हैं से मुसल्मानों को खुश होना चाहिए और नफिल नमास पढ़नी चाहिए शुक्राने की नमास पढ़नी चाहिए कि मुखतार अंसारी 72 वर्जिन ओरों के पास चला वे आयाशी करने के लिए यह तो नमास पढ़नी चाहिए यह तो बहुत खुशी की बात है अगर नाजिया एक चीज़ और है य भारत की जेल में यह सब कुछ भी होता है कि आप इतनी फैसलिटी किसी कहदी को दे सकते हैं भारत की जेल में जुडिशरी सिस्टम अब जाकर के टाइट हुआ है उनने बर्कुल सही बताया है और क्यूंके वो डीजीपी रह चुके हैं तो उनका जो प्राइब का जो आंक स करके मारा गया है जुडिशिल कस्टेडी के अंदर किसी की मौत इतनी आसान नहीं होती है बिल्कुल आसान नहीं होती है और उनके बेटे के लिए सरवुचे नया है पालिका का दर्वाजा खुला है उनका बेटा एमस में करवाना चाहता है री एमिस्टिगेशन वो कर सकता है सारी चीज़े खुली भी है अब आती है बात के जेल के अंदर इती सारी फैसिलिटी तो मैं आपको एक चीज याद दिला देती हूं कि याकूब मेमन की जिस सुभा में फासी होने वाली थी उसी रात को बारा बजे दा ओनरेबल सुप्रीम कोट ऑफ इंडिया सीजी आई चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया के घर में पूरा वकीलों का एक खाफिला पहुंचा था पूरा वकीलों की फौज पहुंचे थी और एक मर्सी पिटिशन सब्मिट करने के लिए और वो वकीलों का खाफिला ये कह रहा था चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया को याकूब मेमन का भ तो मुझे देखिए भारत हमेशा जब भारत के मुसल्मानों को दिखता है कि कोई एक आतंकी, दंगई, जिहादी, जंगजू और बलातकारी अब कानून के शिकंजे में आ गया है तो वो तुरंत उसको कनवर्ट कर देते हैं मसीहा पर या बहुत खुबसूरत इंसान पर या अलाह का भेजवा फरिश्टा पर या फिर ये बता देते हैं कि आरे भाई उसने तो इतना सोशल किया है, मुसल्मानों के लिए इतना कुछ कर दिया है कि भाई वो किसी के लिए रहे तो रहे करिमिनल, पर मुसल्मान कमिनिटी के लिए तो वो बहुत बढ़ा मसीहा था फी नारे जहन्नम, अब नासर खार मरेगा, जिसने बलातकार किया, जो दस साल जेल के अंदर जमा रहा, या बदाईयों का वो साजिद और जावेज, जिसने दो मासूम बच्चों के गले काटे, उसकी बोडियां खाए और उसका खून मुह में लगाया, तो हमको तो पढ़ना है, वो तो हमने हर जगह रेका है, चाहे इंदुस्तानों या पाकिस्तान इस किसम के लोगों की जब डेथ होती है, तो बहुत लोग निकल कर आते हैं, बड़े अफसूस की बात है, कि यहां पर भी जो हमारे जो बज्जाब के गवर्नर से सर्मान तासीर, उनको जिस आदमी बात यह है, आर्सुजी, कि वो सिर्फ फिश प्राई नहीं खाता था जेल के अंदर, वो अपना गैंस्टर का पूरा कारोबार भी जेल के अंदर से चलाता था, उससे लोग मिलने आते हैं, वो हज़र सत्रह में एक और एफ आयर उसके उपर हुआ था, मुक्तार अंसारी के अंदर में पुरा महल का इंतिजान था, मुक्तार अंसारी के लिए, कई ओडियो रिकॉर्डिंग भी वाइरिल हुए है, जो ने दिखाया है, उसके जमाई, उसका दामाद, उसकी बहू, उसकी बेटियां आराम से उससे बात करती है, जो मुक्तार अंसारी लाखों लोगों अपने अंतरक देखा होगा, और आर्जो काजमिजी और नाजिये लाए खान जी का ये पूरे डिसक्शन आपको काफी पसंद आयोगा, इसमें आपको बहुत कोछ जानने का मिला होगा, जैसे कि आपने देखा, भारत की शेरी नाजिये खान जी ने, ना सिरफ भारत में रह हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, ताकि हम आपके इसी लेटेस, इंट्रोस्टिंग और मज़ेदार वीडियो लाते रहें, तो चलिए, फिर मिलेंगे, ऐसी किसी जबदस वीडियो में तब तक अपना ध्यान रखिए, जै हिंद, जै भारत